Hello everyone, welcome to my channel. So friends, आज हम देखेंगे ब्यूटीफुल जयपुरी स्टाइल बनारसी गरारे की कटिंग स्टिचिंग बहुत ही आसान तरीके से स्टेप बाय स्टेप। तो वीडियो को अच्छे से समझने के लिए एंड तक ज़रूर देखें, कहीं भी स्किप ना करें। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक करके शेयर ज़रूर कर दें। साथ ही साथ इस चैनल को भी सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि मैं हमेशा इस तरह के ट्यूटोरियल पोस्ट करती रहती हूँ। सो गाइज़, ये एक हाईली रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे सब्सक्राइबर ने मुझे इंस्टाग्राम, यूट्यूब और फेसबुक पेज पर इस तरह के गरारे की रिक्वेस्ट की थी, तो आज हम इस पार्टी वेयर गरारे की कटिंग स्टिचिंग देखेंगे। और इस कुर्ती की जो वीडियो है वो मैं अपने दूसरे चैनल पर पोस्ट कर चुकी हूँ। लिंक आपको इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स और पिन कमेंट में मिल जाएगा, या फिर एंड स्क्रीन पर भी आप इस कुर्ती की कटिंग स्टिचिंग देख सकते हैं। अब देखिए, gharara बनाने के लिए हमें ये सिर्फ तीन मेजरमेंट की ज़रूरत होगी, इन्हीं से हमारा gharara रेडी हो जाएगा। इसके बाद यहाँ पर हम अपना मटेरियल देख लेते हैं। सो सबसे पहले मैं आपको ये दुपट्टा दिखा देती हूँ। इसका जो दुपट्टा है ये रेडी टू वेयर है मार्केट से, इसी तरह से गरारे के मटेरियल के साथ हमें मिला है। तो दुपट्टे का बहुत ही सॉफ्ट फैब्रिक है बनारसी में, और इसके चारों तरफ से जो पल्लू है वो इस तरह से डेकोरेट है। इसके बाद देखिए, इसकी कुर्ती के लिए हमें यहाँ पर दो मीटर ये प्लेन टापेटा फैब्रिक लिया है मिला है, और ये जो फैब्रिक है ये थोड़ा सॉफ्ट फैब्रिक है। तो इस तरह से इसमें से हमने कुर्ती बना लेनी है, तो उसका वीडियो आपको अलग से देखने को मिलेगा। तो इस वीडियो में हम गरारे की कटिंग स्टिचिंग देखेंगे। gharara बनाने के लिए हमें चार मीटर ब्रॉकेट फैब्रिक की ज़रूरत होगी। अब देखिए, यहाँ पर हमारे पास जो है ये मल्टी कलर ब्रॉकेट फैब्रिक है, जिसे हम बनारसी फैब्रिक भी कह सकते हैं, एंड इसके ऊपर काफ़ी ज़्यादा स्टोन वर्क है। इसके बाद जो इसकी चौड़ाई है वो कम से कम चवालीस इंच होनी चाहिए, तो चवालीस इंच का इसका अरज़ है। अब गरारे को हम दो पार्ट में कट करेंगे। सबसे पहले हम अपर पार्ट कट करेंगे, जिसके लिए हमने कपड़े को लंबाई में इस तरह से फोल्ड करना है, दोनों किनारी मिलाते हुए। इसके बाद अब हमने इसको चौड़ाई में फोल्ड करना होगा। तो चौड़ाई में हमें कितना फोल्ड करना है वो अब हम यहाँ पर फॉर्मूला देख लेते हैं। देखिए, हमने हिप का फोर्थ पार्ट करना है और उसमें कम से कम सात इंच ऐड कर लेना है। तो मैं फोर्टी हिप के लिए बना रही हूँ, तो फोर्टी का फोर्थ पार्ट हुआ टेन इंच, और टेन में हमने सेवन इंच प्लस कर लिया, जो हो गया सेवनटीन इंच। तो सेवनटीन इंच पर मैं कपड़े को इस तरह से फोल्ड करूँगी। इसके बाद यहाँ से हम इसको कट कर लेंगे। सो बस आप किसी भी साइज़ के लिए यहाँ बना रहे हैं तो हमें फोर पार्ट करना है और उसमें सेवन इंच ऐड कर लेना है, क्योंकि ये हमारा लूज़ रहेगा इसलिए हमें कम से कम सेवन इंच ऐड करना होगा। अब चलिए एक बार और देख लेते हैं अपर पार्ट की लेंथ और विड्थ। तो चौड़ाई जो है इसकी सत्रह इंच ली है और जो इसकी अभी लंबाई है वो ट्वेंटी टू इंच है।
सो फ्रेंड्स, चौड़ाई में हमें सात इंच प्लस ज़रूर करना है क्योंकि जयपुरी गरारे काफ़ी लूज़ होते हैं और इसकी जो लंबाई है वो कमर से लेकर घुटनों तक की रहेगी। अभी फ़िलहाल लंबाई इसकी बाईस इंच है। ऊपर से लगभग हमारा ढाई इंच नेफे में फोल्ड हो जाएगा। तो लास्टिक के हिसाब से जितनी भी चौड़ी हमारी लास्टिक होगी उसके हिसाब से हमने नेफा फोल्ड करना होगा। सो मैं यहाँ पर ढाई इंच पर मार्क करूँगी और इसको सीधा कर दूँगी। तो इतना जो फैब्रिक है हमारा नेफे में आ जाएगा। अगर आपकी लास्टिक की चौड़ाई एक इंच है तो आप यहाँ पर डेढ़ इंच मार्क करेंगे और इस तरह से डेढ़ इंच पर नेफा फोल्ड हो जाएगा। सो ऊपर से हमारा यहाँ पर ढाई इंच फैब्रिक ख़त्म हो जाएगा। इसके बाद यहाँ से हम चेक करेंगे इसकी लेंथ, तो ये यहाँ से लगभग पौन इंच हमारा नीचे खर्च हो जाएगा। तो लगभग उन्नीस इंच के अराउंड हमारे अपर पार्ट की लेंथ रेडी होगी। इसके बाद हम खुली तरफ से तीन इंच पर मार्क करेंगे और ये मार्क हम ऊपर मिला देंगे। अगर आप नॉर्मल साइज़ के लिए यानी थर्टी सिक्स हिप के लिए बना रहे हैं तो आप यहाँ पर ढाई इंच पर मार्क करें और अगर आप फोर्टी हिप से ज़्यादा के लिए बना रहे हैं तो साढ़े तीन इंच पर भी मार्क कर सकते हैं। आप क्रॉच की लेंथ लेंगे तो मैं यहाँ पर क्रॉच की लेंथ थर्टीन इंच ले रही हूँ। आप अपने साइज़ के हिसाब से एक इंच कम या ज़्यादा कर सकते हैं। तो थर्टीन इंच बिल्कुल नॉर्मल है। सीधा मार्क कर देंगे। सो नीचे से भी हमने तीन इंच पर मार्क किया है यहाँ पर। अब हमने क्रॉच की गोलाई देनी है इस तरह से, तो ये गोलाई हम हल्के से देंगे, ज़्यादा गहरा नहीं देना है। इसके बाद देखिए आगे की तरफ जो हमारी खुली साइड है यहाँ पर हम दो इंच पर मार्क करेंगे और इस मार्क को हमने अपने क्रॉच से मिला देना है। सो इंची टेप को तिरछा रखेंगे और इस तरह से तिरछा करके मिला देंगे। तो लीजिए इसी के साथ मार्किंग हमारी कंप्लीट हो चुकी है। अब हमने इसकी कटिंग कर लेनी है। सो इस तरह से हमने कटिंग कर लिया है। इसके बाद जो हमारी ऊपर वाली साइड है यहाँ से भी हमने इसको कट कर लिया है। सो यहाँ पर जो किनारी है इसको भी मैं थोड़ा सा नीचे से ट्रिम कर दूँगी इस तरह से, और ऊपर की साइड से जो हमारा फोल्ड वाला फैब्रिक था उसको भी कट करके अलग अलग डिवाइड कर लिया है। इसके बाद अब हम गरारे के लिए नीचे वाला फ्लेयर कट करेंगे यानी घेरा कट करेंगे। तो सबसे पहले देख लीजिए हमारा जो अपर पार्ट है वो उन्नीस इंच पर रेडी होगा। सो अपने गरारे की टोटल लेंथ में से मैं उन्नीस इंच माइनस कर दूंगी और नीचे हमारा जितना भी बचेगा उतना ही लेंथ हम अपने फ्लेयर की लेंगे, यानी घेरे की जो लेंथ है वो इतनी लेंगे जो हमारे अपर पार्ट की जो लेंथ है वो माइनस करने के बाद। तो वो मैं आपको अब दिखा देती हूँ फैब्रिक पर फोल्ड करके। अब देखिए फ्लेयर बनाने के लिए मैंने पूरा तीन मीटर फैब्रिक ले लिया है, जिसको हम लंबाई में यानी किनारे के साइड से पहले इसको इस तरह से डबल कर लेंगे। तो पूरी लेंथ में हमने तीन मीटर फैब्रिक को पहले किनारे की तरफ से इस तरह से फोल्ड कर लेना है। उसकी जो चौड़ाई है वो अभी बाईस इंच है क्योंकि इसका विड्थ हमने हाफ कर लिया है।
अब ये बाईस इंच की जो चौड़ाई है यही हमारे फ्लेयर की लेंथ होगी। तो ऊपर से हम उन्नीस इंच निकाल देंगे अपने अपर पार्ट की लेंथ, बाकी नीचे चेक कर लेंगे हमारे गरारे की टोटल लेंथ कहाँ पर आ रही है। तो फ़िलहाल ये अभी इकतालीस इंच है। सो फ्रेंड्स, अगर आपको इस तरह से अभी समझ नहीं आया है तो मैं आपको दूसरे तरीके से बता देती हूँ। तो देखिए इस तरह से फैब्रिक हमने फोल्ड कर लिया है। अब हम अपर पार्ट देखेंगे। यहाँ से अपर पार्ट हमारा उन्नीस इंच पर रेडी हो जाएगा। तो यहाँ से हमने उन्नीस इंच रखना है इस तरह से। अब नीचे की तरफ हम चेक कर लेंगे जहाँ पर हमारे गरारे की लेंथ आ रही है। सो ये इकतालीस इंच है। मुझे उनतालीस इंच के अराउंड इसको रेडी करना है, तो लगभग दो से डेढ़ इंच हमारा खर्च हो जाएगा, आधा इंच ऊपर और लगभग डेढ़ इंच नीचे। तो मुझे उनतालीस इंच पर गरारे को रेडी करना है। सो इस तरह से हमारे गरारे की लेंथ काफ़ी अच्छे से आ जाएगी। अब ऊपर से जो हमारा फोल्ड वाला फैब्रिक है यहाँ से कट कर लेंगे। सो पूरी लेंथ में यानी तीन मीटर जो लेंथ है हमारी फैब्रिक की फोल्ड वाली है, इसको कट करके दो पार्ट में इस तरह से डिवाइड कर लेंगे। अब ये दोनों पीस हमारे गरारे के फ्लेयर हैं। सो एक मैं इसमें से हटा देती हूँ और एक आपको करके दिखाऊंगी इसको हमने किस तरह से रेडी करना है। सो एक साइड में रखेंगे और इस पर दिखाती हूँ मैं। देखिए ये तीन मीटर है, पहले डबल फोल्ड कर लेते हैं। सो इस तरह से जो इसकी चौड़ाई है यानी अब लंबाई है तो वो बाईस इंच है, और डबल फोल्ड करने के बाद जो इसकी चौड़ाई है वो डेढ़ मीटर है, यानी ये तीन मीटर है टोटल लेंथ में, और इसकी जो लंबाई है वो बाईस इंच है। इसके बाद अब हमने इसमें प्लेट्स डालनी हैं। सो प्लेट्स यहाँ से हमने थोड़ा सा इस साइड से फैब्रिक सीधा छोड़ेंगे। इसके बाद यहाँ पर छोटी छोटी प्लेट्स डालेंगे और ये प्लेट्स हमने पूरे तीन मीटर फैब्रिक की इस तरह से डाल लेनी है। इसके बाद हमने नीचे जो हमारा घेरा है उसको फोल्ड करेंगे। तो उसको फोल्ड करने के लिए देखिए यहाँ नीचे किनारी है, तो यहाँ पर डबल फोल्ड करने की ज़रूरत नहीं है, बस एक ही बार फोल्ड करके एक सिलाई लगा देंगे, या फिर आप चाहें तो इस पर तुरपाई भी कर सकते हैं। अब जिस तरह से हम ये वाला पार्ट रेडी करेंगे उसी तरह से हमने दूसरा पार्ट भी रेडी कर लेना होगा। इसके बाद अब हम अपना अपर पार्ट लेंगे और अपर पार्ट के अब हमने क्रॉच सिलने हैं। सो दोनों की राइट साइड को हम अंदर रखेंगे इस तरह से, रॉन्ग साइड बाहर रहेगी इस तरह से, और क्रॉच वाली साइड से हाफ इंच का मार्जिन लेकर यानी दबाव लेकर यहाँ पर अच्छे से सिलाई लगा देनी है। सिलाई लगाने के बाद हमने इसका नेफा फोल्ड कर लेना है इस तरह से। अब देखिए फ्लेयर में हमने इस तरह से प्लेट्स डाल ली हैं। सो दोनों पार्ट को हमने बिल्कुल इसी तरह से रेडी किया है। इसके बाद जो इसका नीचे से घेरा था वो भी हमने लगभग डेढ़ इंच फोल्ड कर लिया है। सो ये हमारा फ्लेयर इस तरह से रेडी हो गया है। अब प्लेट्स किस हिसाब से डालनी है वो देख लेते हैं। तो ये हाफ में फोल्ड होकर इतना आएगा। इसके बाद देखिए हमने अपना अपर पार्ट रेडी कर लिया है, दोनों साइड से क्रॉच सिल लिए हैं और इसके बाद हमने इसका नेफा फोल्ड कर लिया है और थोड़ा सा यहाँ से हमने ओपन रखा है जहाँ से हम लास्टिक इंसर्ट करेंगे इस तरह से।
इसके बाद देखिए अब हमने इसको सीधा कर लेना है और नीचे से जो इसकी ये वाली साइड है, ये देखिए यहाँ से हमने प्लेट्स का ये वाला पार्ट इसके बराबर रखना है। सो प्लेट्स हमने अपर पार्ट के इस साइड से बराबर मिलाकर रख लेनी है। सो इतनी ही प्लेट्स डालेंगे जितनी इसकी चौड़ाई होगी। इसके बाद अपर पार्ट को घेरे से जॉइंट कैसे कर लेना है, तो पहले हम अपर पार्ट को सीधी तरफ रखेंगे इस तरह से और इसके ऊपर अब हमने अपना घेरा रखना है। सो यहाँ पर हमने जो प्लेट्स हैं वो अपर पार्ट के बराबर रखनी है इस तरह से और यहाँ से हमने अब सिलाई लगा लेनी है। तो देखिए ये बिल्कुल बिल्कुल बराबर ही है। अब जो सिलाई हमने प्लेट्स डालते हुए लगाई है उसी सिलाई के ऊपर एक सिलाई लगा देंगे इस तरह से और दोनों को हमने बिल्कुल इसी तरह से सिल दिया है, यानी दोनों साइड की जो फ्लेयर थे वो सिल दिए हैं। सो गाइस बहुत ही आसान और सिंपल तरीके से हम ये gharara रेडी कर सकते हैं। अगर आप ये वीडियो ध्यान से देख रहे हैं तो कुछ भी इसमें ऐसा नहीं है जो आप नहीं कर सकते। तो लीजिए दोनों हमारे फ्लेयर अपर पार्ट से जॉइंट हो चुके हैं। इसके बाद अब हमने इसकी इनर लेग में फिटिंग लगा लेनी है, तो इसको हम रॉन्ग साइड में टर्न कर लेंगे पहले इस तरह से और बस अब हमने इसकी फिटिंग लगा लेनी है। तो यहाँ से हमने इसको बराबर करके पकड़ लेना है इस तरह से। तो पहले सिलाई को अच्छे से लॉक करके यहाँ से सिलाई स्टार्ट करेंगे और यहाँ घुमाते हुए नीचे तक एंड कर देंगे और यहाँ भी लॉक कर देंगे। इसके बाद अब हमने अपनी इलास्टिक लगा लेनी है। सो जो भी हमारा कमर का साइज़ है उससे चार इंच कम लेकर हमने इलास्टिक इसके अंदर इंसर्ट कर लेनी है। तो इस तरह से हमारा ये gharara रेडी हो जाएगा। अब आप इस गरारे के फैब्रिक का क्लोज़अप लुक देखिए, बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल फैब्रिक है और इसके ऊपर बहुत अच्छे से ये स्टोन वर्क है जो देखने में बहुत ही ज़्यादा ब्यूटीफुल लुक दे रहा है। एंड गाइज इस गरारे में मैंने लाइनिंग का यूज़ नहीं किया है क्योंकि मेरे कस्टमर को इसके अंदर लाइनिंग नहीं लगवानी थी। अगर आपको इसके अंदर लाइनिंग लगानी है तो उसके लिए भी मैंने एक वीडियो पोस्ट कर रखा है जिसमें मैंने गरारे के साथ यानी बनारसी गरारे के साथ लाइनिंग का यूज़ किया है। सो उस वीडियो का लिंक भी मैं इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे दूँगी, जहाँ से आप लाइनिंग लगाकर भी ये gharara बना सकते हैं। एंड ये वीडियो आपको कैसी लगी कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएं। और अगर आपको इस गरारे के साथ वाली कुर्ती जो मैंने फाइनल लुक में पहनी है उसका वीडियो देखना है तो यहाँ क्लिक करके आप डायरेक्ट इस कुर्ती की कटिंग स्टिचिंग देख सकते हैं।